Welcome friends, इस वीडियो में करंट अफेयर 2019 डिस्कस करेंगे, जो आपके बिहार दरोगा के लिए महत्वपूर्ण होगा। टोटल इसमें आपके 100 प्रश्न करंट अफेयर होंगे, तो आप लोग सारे प्रश्नों को सोल्व कीजिएगा और लास्ट में आप लोग कितने क्वेश्चन सोल्व कर पाते हैं उसका जवाब कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। सारे क्वेश्चन आपके वेरी इंपॉर्टेंट हैं। अगर वीडियो देखने के बाद आपको अच्छा लगता है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। बिहार राज्य सरकार ने वाल्मीकि नगर टाइगर रिजर्व के अलावा एक नया टाइगर रिजर्व विकसित करने की घोषणा की। इसे किस ज़िले में विकसित किया जाएगा? तो किस ज़िले में विकसित किया जाएगा? कैमूर में। एक पहले से है, तो आपको याद रखना है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व एक पहले से है, तो आपको बताना है कि वाल्मीकि टाइगर रिजर्व बिहार के किस ज़िले में स्थित है। जो दूसरा बनाया जा रहा है वो कैमूर में बनाया जा रहा है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, आम बजट 2019-20 में जीरो बजट फार्मिंग की बात की गई है। इसके संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सही है? तो देख लीजिए, इसका विकास कर्नाटक से हुआ है, तो सही बात है, इसका विकास कर्नाटक से हुआ है। इस खेती का श्रेय श्री सुभाष पालेकर को जाता है, तो ये भी सही है। इसमें शून्य कर्ज वे बिना रासायनिक इनपुट का इस्तेमाल किए खेती की जाती है, तो ये भी सही बात है। तो तीनों सही है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नीति आयोग द्वारा जारी कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट इंडेक्स 20 में किस राज्य को प्रथम स्थान मिला है? तो किस राज्य को प्रथम स्थान मिला है? गुजरात को मिला है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, तीसरे खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन जनवरी 2020 में कहाँ किया जाएगा? तो कहाँ किया जाएगा? गुवाहाटी में। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पहला कहाँ किया गया था? तो पहला आपके नई दिल्ली में किया गया था। पहला कब किया गया था? 2018 में। और सेकेंड वाला कहाँ किया गया था? तो सेकेंड वाला याद रखना है पुणे में किया गया था। सेकेंड वाला पुणे में 2019 में किया गया था, जबकि 2020 वाला कहाँ किया जाएगा? गुवाहाटी में किया जाएगा। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सूडान का नया प्रधानमंत्री कौन है? सूडान आपके अफ्रीका का एक देश है, तो सूडान का प्रधानमंत्री कौन है? तो अब्दुल्ला हमदोक है। कौन है? अब्दुल्ला हमदोक। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किसकी पहचान के लिए भारत ने फेशियल बायोमेट्रिक डेटा आधारित सीफेयर पहचान दस्तावेज जारी किया है? तो किसके पहचान के लिए जारी किया गया है? तो नाविकों के पहचान के लिए, नाविकों के पहचान के लिए। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन असत्य है? इसमें से जो है कौन असत्य सम्मिलित है? तो देख लीजिए, रिसेट टू बी भू अवलोकन उपग्रह है, तो ये तो सही है। जी सैट सेवन ए संचार उपग्रह है, ये भी सही है। ए सैट उपग्रह भेदी मिसाइल है, ये भी सही है। ठीक है, ए सैट उपग्रह भेदी मिसाइल है, तो ये भी सही है। तो सारे सही है इसमें, इसका मतलब क्या हो जाएगा? इनमें से कोई नहीं, इसमें से कोई गलत नहीं है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, एक सौ सातवीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ होगा? तो कहाँ पर किया जाएगा? ये किया जाएगा आपके बंगलुरु में। कहाँ किया जाएगा? बंगलुरु में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग कमेंट करके बताना है कि एक सौ छवीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया गया था। ठीक है, कहाँ पर किया गया था, राज्य भी बताना है और शहर भी बताना है। ठीक है, नेक्स्ट, बिहार के किस अभ्यारण्य या पक्षी विहार को हाल ही में बिहार के पहले सामुदायिक रिजर्व के रूप में घोषित किया गया है? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसे किया गया है? गोगाबिल पक्षी विहार को, गोगाबिल पक्षी विहार को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में बिहार के किस क्रिकेट खिलाड़ी को C C E A T domestic cricket of year 2019 का अवार्ड मिला है? तो किसे मिला है? आशुतोष अमन को मिला है। ठीक है, आशुतोष अमन को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, बिहार के किस व्यक्ति को इटली के सर्वोच्च नागरिक सम्मान knight of order of the star of Italy से सम्मानित किया गया है? तो किसे सम्मानित किया गया है? ये सम्मानित किया गया है डॉक्टर प्रतिष्ठा सिंह को, डॉक्टर प्रतिष्ठा सिंह को। आपको याद रखना है कि जो इटली है एक यूरोपियन कंट्री कंट्री है। ठीक है, यूरोपियन कंट्री है। नेक्स्ट, पैरा बैडमिंटन पैरा बैडमिंटन विश्व चैंपियनशिप 2019 का खिताब गोल्ड किसने जीता है? तो किसने जीता है? वीवीआई क्वेश्चन है। मानसी जोशी ने जीता। किसने जीता है? मानसी जोशी ने, ठीक है, मानसी जोशी ने। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, छियासठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2019 के तहत सर्वश्रेष्ठ अभिनेता, याद रखना है, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का खिताब किसे प्रदान किया गया है? तो किसे प्रदान किया गया है? विक्की कौशल को और आयुष्मान खुराना को, ठीक है, विक्की कौशल और आयुष्मान खुराना। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए और सी, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किस राज्य को वर्ष 2019 का सर्वश्रेष्ठ किस कृषि राज्य पुरस्कार प्रदान किया गया है? बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किस राज्य को वर्ष 2019 का सर्वश्रेष्ठ कृषि राज्य पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो किसे प्रदान किया गया है? अपना बिहार राज्य को, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारत ने उपग्रह भेदी मिसाइल ए सैट का सफल परीक्षण किया, तो कब किया था? तो आपको याद रखना है 27 मार्च 2019 को, ठीक है, 27 मार्च 2019 को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका नाम था शक्ति। या तो आपसे एग्जाम में पूछ देगा कि शक्ति मिसाइल जो उपग्रह भेदी था उसका प्रक्षेपण कब किया गया था? तो 27 मार्च 2019 को किया गया था। और किस राज्य से किया गया था? तो उड़ीसा से किया गया था। आपको याद रखना है उड़ीसा के अब्दुल कलाम एक रेंज है, वहाँ से इसका प्रक्षेपण किया गया था, ठीक है। और उपग्रह को, भारतीय उपग्रह को मार के गिराया गया था अंतरिक्ष में। नेक्स्ट, उनचालीसवें राष्ट्रीय खेल का आयोजन 2022 में कहाँ किया जाएगा? तो कहाँ पर किया जाएगा? मेघालय में। कहाँ पर किया जाएगा? मेघालय में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, भारत एवं फ्रांस के बीच नौसेना अभ्यास वरुण 2019 का आयोजन कहाँ किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कहाँ पर किया गया है? गोवा में किया गया है, ठीक है, गोवा में। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। गोवा की राजधानी कहाँ है? पणजी। पणजी किस नदी के किनारे स्थित है? तो मांडवी नदी किनारे, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है, सिंप्लिसिटी एंड विजडम के लेखक कौन है? तो आपको याद रखना है सिंप्लिसिटी एवं जो विजडम बुक है उसके लेखक का नाम है दिनेश सहरा। क्या नाम है? दिनेश सहरा। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2019 किसे दिए जाने की घोषणा की गई है? दीपा मलिक, साक्षी मलिक, योगेश्वर दत्त, कृष्ण पुनिया। तो किसे दिए जाने की घोषणा की गई है? दीपा मलिक को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस स्टेडियम का नाम बदलकर अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम रखा गया है? तो किसका रखा गया है? एकाना क्रिकेट स्टेडियम का। एकाना क्रिकेट स्टेडियम का। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो फिरोज शाह कोटला स्टेडियम है इसका नाम चेंज करके रख दिया गया है अरुण जेटली क्रिकेट स्टेडियम। ठीक है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। जो एकाना क्रिकेट स्टेडियम है किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश में है और उत्तर प्रदेश के लखनऊ में है। नेक्स्ट, केंद्र सरकार ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के आदेश से जम्मू कश्मीर राज्य का विशेष दर्जा समाप्त कर धारा 370 और 35 ए को कब समाप्त किया? तो कब समाप्त किया था? तो आपको याद रखना है 8 अगस्त 2019 को। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 8 अगस्त 2019 को भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने हस्ताक्षर कर दिया था। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये लागू कब से होगा? तो आपको याद रखना है इकतीस अक्टूबर, इकतीस अक्टूबर 2019 से लागू हो गया है। 31 अक्टूबर 2019 से लागू हो गया है। ठीक है, नेक्स्ट, वर्तमान में एस्टिमेट कमेटी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो गिरीश बापट बने हैं। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है जो एस्टिमेट कमेटी है वह संवैधानिक संस्था है। नेक्स्ट, अमेरिकी ओपन टेनिस 2019 पुरुष एकल स्पर्धा में राफेल नडाल किसे हराकर जीता है? तो आपको याद रखना है किसे हराकर जीता है? डेनियल मेदवेदेव को। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किस राज्य में भारत के पहले तैरते हुए सौर ऊर्जा संयंत्र का शुभारंभ किया गया है? तो किस राज्य में किया गया है? राजस्थान में किया गया है। कहाँ पर किया गया है? राजस्थान में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, UNDP United Nation Development Programme के वैश्विक बहुआयामी निर्धनता सूचकांक 2019 की रिपोर्ट के अनुसार भारत में सबसे तेज़ी से गरीबी हटाने वाला राज्य कौन है? तो झारखंड है। कौन सा है? कौन राज्य है? झारखंड है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, जून 2019 में सुर्खियों में रहा बाचा गांव भारत का पहला सौर किचन गांव घोषित हुआ है का संबंध किस राज्य से है? तो आपको याद रखना जो बाचा गांव है इसका संबंध किस राज्य से है? तो मध्य प्रदेश राज्य से संबंध है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और किस लिए चर्चा में रहा था? तो ये भारत का पहला सौर ऊर्जा किचन गांव बन गया है। मतलब यहाँ पर जितने भी घर हैं वहाँ पर सारे जो खाने बनाए जाते हैं सौर ऊर्जा के माध्यम से बनाए जाते हैं। नेक्स्ट, वैश्विक प्रतिस्पर्धा विश्व यूनिवर्सिटी खेल में 100 मीटर की दौड़ में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन बनी है? तो कौन बनी है? दूती चंद्र बनी है। ठीक है, दूती चंद बनी है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो हिमा दास हैं ज़्यादातर आपकी 200 मीटर और 400 मीटर की रेस में ये दौड़ती हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, इंडिया ड्रोन महोत्सव 2019 का आयोजन कहाँ किया गया? तो कहाँ पर किया गया है? देहरादून में किया गया है। ए इसका राइट आंसर हो गया है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, वर्ष 2019 का नाइन डॉट्स प्राइज पुरस्कार किस भारतीय को दिया गया है? तो किसे दिया गया है? एनी जैदी को। किसे दिया गया है? एनी जैदी को। आपको याद रखना है जो रवीश कुमार हैं इन्हें कौन सा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, आप लोगों को कमेंट कर, करके बताना है, जिसे एशिया का नोबेल पुरस्कार बोला जाता है। एशिया का नोबेल पुरस्कार बोला जाता है। ठीक है, तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि रवीश कुमार को कौन सा पुरस्कार प्रदान किया गया है। नेक्स्ट, अप्रैल 2019 में संपन्न राष्ट्रपति चुनाव में जुजाना कैपितोवा किस देश की महिला राष्ट्रपति चुनी गई है? तो किस देश की महिला राष्ट्रपति चुनी गई है? स्लोवाकिया की। किस देश की? स्लोवाकिया की। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, 2018 में प्रकाशित भारत वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक वातावरण प्रतिशत वाले राज्य में निम्नलिखित में से कौन है? तो आपको याद रखना है, प्रतिशत बोल रहा है तो इसमें आ जाएगा मिजोरम। अगर बोलेगा क्षेत्रफल तो क्षेत्रफल में आ जाएगा मध्य प्रदेश। याद रखिएगा, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, नैनो सैटेलाइट के विकास के लिए इसरो ने किस कार्यक्रम को शुभारंभ किया है? तो आपको याद रखना है, इसरो ने उन्नति उन्नति कार्यक्रम का शुभारंभ किया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी कौन बनी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी कौन है? तो आपको याद रखना है कौन है? पीवी सिंधु। कौन है? पीवी सिंधु। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनका पूरा नाम भी देख सकते हैं, इनका पूरा नाम है पुसारला वेंकटा सिंधु, इसे बोलते हैं पीवी सिंधु। नेक्स्ट, बीसवें एशियाई खेल 2026 का आयोजन किस देश में होगा? तो किस देश में होगा आपको याद रखना है, कहाँ पर किया जाएगा? जापान में, जापान में, ठीक है। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोबारा देख लीजिए, बीसवें एशियाई खेल 2026 का आयोजन किस देश में होगा? तो जापान में होगा। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर जगन्नाथ मिश्रा का निधन हुआ। उन्होंने बिहार के कितने बार मुख्यमंत्री पद पर कार्य किए, कितने बार बिहार के मुख्यमंत्री रहे थे? तो आपको याद रखना है तीन बार। कितने बार? तीन बार। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सत्तरवीं लोकसभा में कुल अठहत्तर महिलाओं में से बिहार में कुल कितनी महिलाएं सदस्य निर्वाचित होकर आईं? तो आपको याद रखना है टोटल कितनी बिहार से तीन आई, ठीक है, तीन। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और टोटल कितनी आई संसद में चुनकर? अठहत्तर चुन के आई हैं। ये दोनों याद रखिएगा, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट, वर्ल्ड फूड इंडिया 2019 का आयोजन एक से चार नवंबर के बीच कहाँ किया जाएगा? तो आपको याद रखना है ये किया जा चुका है। तो कहाँ पर किया गया है? तो आपको याद रखना है नई दिल्ली में। कहाँ पर? नई दिल्ली में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, एफएनडेक्स 2019 थल सेना अभ्यास भारत एवं अफ्रीका देशों के बीच कहाँ पर किया गया है? तो कहाँ पर किया गया है? पुणे महाराष्ट्र में किया गया है, ठीक है, पुणे महाराष्ट्र में किया गया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, तैंतीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो काफ़ी चर्चा में यह है, कहाँ पर किया जाएगा? टोक्यो जापान में किया जाएगा, ठीक है, जापान की राजधानी टोक्यो में इसका आयोजन किया जाएगा। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारतीय वायुसेना ने पाकिस्तान के बालाकोट में जैश ए मोहम्मद के आतंकी ठिकानों पर जिस ऑपरेशन के तहत हमला किया था उसका कोड नेम क्या था? उसका कोड नेम क्या रखा गया था? तो उसका कोड नेम रखा गया है ऑपरेशन बंदर। क्या रखा गया था? ऑपरेशन बंदर। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिसे सर्जिकल स्ट्राइक भी बोलते हैं, ठीक है। तो उसका नाम क्या रखा गया था? ऑपरेशन बंदर। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, आर्थिक समीक्षा 2018-19 के अनुसार पवन ऊर्जा में भारत का कौन सा स्थान है? तो पवन ऊर्जा में भारत का कौन सा स्थान है? तो चौथा स्थान है, ठीक है, चौथा स्थान है। पवन ऊर्जा में अच्छा काम कौन सा राज्य कर रहा है भारत में? तो कर्नाटक अच्छा काम कर रहा है। अगर पूछा जाएगा कि दुनिया में पहला स्थान पवन ऊर्जा में किसका है? तो चीन का है। सेकेंड किसका है? तो सेकेंड आपके यूएसए का है। किसका है? यूएसए का, अमेरिका का, ठीक है। नेक्स्ट, चंद्रयान टू को कब प्रक्षेपित किया गया? तो आपको याद रखना है चंद्रयान टू को कब प्रक्षेपित किया गया था? 22 जुलाई 2019 को, 22 जुलाई 2019 को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पी याद रखिएगा इसमें कि G S L V, G S L V mark three से इसे लॉन्च किया गया था, ठीक है। आप लोग पी एस एल वी मत मारिएगा कहीं पर, G S L V mark three फिर से बोल देते हैं, इसे लॉन्च किया गया था G S L V mark three से इसे लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट, वैश्विक शांति सूचकांक 2019 के अनुसार सबसे ज़्यादा अशांत देश कौन है? फिर से देख लीजिए, वैश्विक शांति सूचकांक 2019 के अनुसार सबसे ज़्यादा अशांत देश कौन है? तो आपको याद रखना जो सबसे ज़्यादा अशांत देश है वो कौन है? अफगानिस्तान है, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर पूछ देगा कि सबसे शांत देश कौन है तो आइसलैंड है, ठीक है, आइसलैंड है, Iceland. Next, a century is not enough किसकी आत्मकथा है? तो आपको याद रखना है a century is not enough ये जो आत्मकथा है ये सौरव गांगुली का है। किसका है? सौरव गांगुली का। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वर्तमान में जो सौरव गांगुली हैं वो बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं, बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, समलैंगिक विवाह को कानूनी मान्यता प्रदान करने वाला पहला एशियाई देश कौन बना है? तो कौन बना है? ताइवान बना, ठीक है, ताइवान बना है। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने किस वर्ष तक अंतरिक्ष में खुद का स्पेस स्टेशन बनाने का निर्णय लिया है? तो कब तक निर्णय लिया है? 2030 तक। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अभी वर्तमान में जो स्पेस स्टेशन है वो 2028 तक रिटायर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद सिर्फ भारत का ही एक स्पेस स्टेशन बचेगा। अब भारत इसे कब तक स्थापित कर लेगा? 2030 तक स्थापित कर लेगा। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किस राज्य की महिला पुलिस ने रानी अबक्का फोर्स का गठन किया है? तो आपको याद रखना है किस राज्य की महिला पुलिस ने, तो कर्नाटक राज्य की महिला पुलिस ने रानी अबक्का फोर्स का गठन किया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, मरुस्थलीकरण पर अंकुश हेतु संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन की कोप चौदह का आयोजन सितंबर 2019 में कहाँ किया गया? तो कहाँ पर किया गया है? यह किया गया है नई दिल्ली में। कहाँ पर किया गया है? नई दिल्ली में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट है तंबाकू नियंत्रण के लिए किस राज्य के चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग को W H O World Health Organization का 2019 का पुरस्कार मिला है? तो आपको याद रखना है किसे मिला है, किस राज्य को मिला है? राजस्थान राज्य को मिला है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है माई लाइफ माई मिशन किसकी आत्मकथा है? फिर से बोल देते हैं, माई लाइफ माई मिशन यह किसकी आत्मकथा है? तो बाबा रामदेव की है। किसकी है? बाबा रामदेव। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग पतंजलि के नाम से भी जानते हैं कि बाबा रामदेव को, ठीक है, पतंजलि बाबा रामदेव का ही है। नेक्स्ट, चंद्रयान टू के संबंध में गलत कौन है? आपको याद रखना है चंद्रयान टू के संबंध में कौन गलत है। तो देख लीजिए कौन सा कथन गलत है। लैंडर का नाम प्रज्ञान था, तो आपको याद रखना जो लैंडर था उसका नाम विक्रम था, ठीक है, तो ये गलत हो गया। रोवर का नाम विक्रम था, ये गलत है। जो रोवर है उसका नाम क्या था? प्रज्ञान था। क्या था उसका नाम? प्रज्ञान था। चंद्रयान टू का प्रक्षेपण G S L V mark two से किया गया, तो ये भी गलत है। आपको बता चुके हैं कि G S L V mark three से इसका प्रक्षेपण किया गया है, तो तीनों के तीनों गलत हो जाएगा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि आपसे गलत ऑप्शन मांगा गया था, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बाघ स्थिति 2018 रिपोर्ट के आधार पर सही का पहचान करना है। फिर से देख लीजिए, बाघ स्थिति 2018 रिपोर्ट के आधार पर सही कथन का पहचान करना है। तो सही कथन का पहचान कर लीजिए। भारत में विश्व की पचासी परसेंट बाघों की आबादी है, ये गलत है। करीब पचहत्तर परसेंट आबादी है, ठीक है, पचहत्तर परसेंट, तो ये गलत हो गया। 2014 से 2018 तक बाघों की संख्या में 40 परसेंट वृद्धि हुई है, करीब 50 परसेंट की वृद्धि हुई है, ठीक है, तो ये भी गलत है। भारत में बाघों की संख्या उनतीस सौ सड़सठ हो गई है, तो ये सही है। कितनी हो गई है? उनतीस सौ सड़सठ, ये राइट एकदम है। सर्वाधिक बाघों की संख्या कर्नाटक में है, तो ये भी गलत है। सर्वाधिक बाघों की संख्या मध्य प्रदेश में, कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, मिस इंडिया 2019 सुमन राव का संबंध किस राज्य से है? तो जो सुमन राव हैं उनका संबंध आपके राजस्थान राज्य से है। किस राज्य से? राजस्थान राज्य से। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, इंटरनेट यूजर की रैंकिंग में भारत का स्थान है। इंटरनेट यूजर की रैंकिंग में भारत का स्थान कौन सा है? तो भारत का दूसरा स्थान है, ठीक है, भारत का दूसरा स्थान है। तो पहला स्थान किस देश का है? तो पहला आपकी चाइना का है। किस देश का है? चाइना का है, चीन का है, ठीक है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किस देश की राजधानी को वर्ष 2020 के लिए विश्व पुस्तक राजधानी यूनेस्को ने घोषित किया है? तो आपको याद रखना है मलेशिया घोषित किया गया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो मलेशिया की राजधानी है उसे विश्व पुस्तक राजधानी यूनेस्को ने घोषित किया है, ठीक है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारत का पहला विदेशी पक्षी पार्क कहाँ खोला गया? भारत का जो है पहला विदेशी पक्षी पार्क कहाँ खोला गया है? तो कहाँ पर खोला गया है? मुंबई में खोला गया है, याद रखिएगा मुंबई में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष की state of world population report 2019 के अनुसार विश्व की जनसंख्या फरवरी 2019 तक कितनी थी? तो आपको याद रखना है, क्या बोला जा रहा है कि संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष की state of world population report 2019 के अनुसार विश्व की जनसंख्या फरवरी 2019 तक कितनी थी? तो 7.7 बिलियन थी। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सत्तरवीं लोकसभा चुनाव में सर्वाधिक नोटा, सर्वाधिक नोटा का प्रयोग करने वाला राज्य कौन है? तो कौन सा राज्य ने सर्वाधिक नोटा का प्रयोग किया है? तो बिहार ने किया है। किसने किया है? बिहार ने। तो वी वी आई क्वेश्चन है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के अनुसार किस राज्य में ग्रेफाइट का सर्वाधिक भंडार है? तो ग्रेफाइट का सर्वाधिक भंडार जो है अरुणाचल प्रदेश राज्य में। किस राज्य में? अरुणाचल प्रदेश राज्य में है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सुदीरमन कप 2019 को किसने जीता है? तो किसने जीता है? चीन ने जीता है। किसने जीता है? चीन ने जीता है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पुस्तक सेलेस्टियल बॉडीज किसने लिखी है? तो किसने लिखी है? जोखा अल हार्थी ने। किसने लिखी है? जोखा अल हार्थी ने। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत के किस मेट्रो ने मेट्रो रेल ने हाल ही में पहली बार सौर ऊर्जा से मेट्रो चलाकर इतिहास रखा रचा है? तो आपको याद रखना है दिल्ली मेट्रो ने ये इतिहास रचा है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो आपके ये सौर ऊर्जा से बिजली आया था ये कहाँ से आया था? तो मध्य प्रदेश राज्य से जो है दिल्ली मेट्रो के लिए बिजली आया था। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जारी बीस रुपये के नोट के पीछे किसका चित्र अंकित है? तो आपको याद रखना है भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जारी नए बीस रुपये के नोट के पीछे जो है एलोरा की गुफा का चित्र अंकित है। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एलोरा की गुफा कहाँ पर स्थित है? तो आपको याद रखना है औरंगाबाद में स्थित है। औरंगाबाद किस राज्य में? तो महाराष्ट्र में। ठीक है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सुल्तान अजलान शाह कप 2019 के विजेता कौन है? तो इसके विजेता कौन है? दक्षिण कोरिया इसके विजेता है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस 31 मार्च 2019 का थीम क्या था? तो थीम था फॉरेस्ट एंड एजुकेशन। क्या था? Forest and education. तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस देश की अदालत ने हिंदी को तृतीय आधिकारिक भाषा के रूप में शामिल किया है? तो किस देश ने शामिल किया है? तो संयुक्त अरब अमीरात ने। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यूनाइटेड अरब अमीरात ने। ठीक है, इसकी राजधानी क्या है? तो अबू धाबी जो है संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने सेवानिवृत्त पत्रकारों के लिए पत्रकार पत्रकार सम्मान पेंशन योजना लागू करने की घोषणा की है? तो आपको याद रखना है कि इस तरीके का ये पहली पहल किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है? तो बिहार राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय वायुसेना की पहली भारतीय महिला पायलट इंजीनियर कौन बनी है? तो कौन बनी है? वीवीआई क्वेश्चन है, हीना जायसवाल बनी है। कौन बनी है? हीना जायसवाल। ये लगातार चर्चा में रही हैं, इसलिए आपके एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। तो डी इनका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, इक्यानवे ऑस्कर अवार्ड 2019 के तहत किस भारतीय लघु फिल्म को बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट सब्जेक्ट का अवार्ड मिला है? तो किस मूवी को मिला है? पीरियड एंड ऑफ सेंटेंस को। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस देश द्वारा दुनिया का पहला wireless electric car charging station शुरू किया गया है? तो किस देश के द्वारा शुरू किया गया है? नॉर्वे के द्वारा। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, विद्युत उत्पादन के मामले में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो भारत का विश्व में तीसरा स्थान है। कौन सा स्थान है? तीसरा स्थान है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्लोबल वार्मिंग शब्द का पहली बार प्रयोग करने वाले किस अमेरिकी वैज्ञानिक की फरवरी 2019 में मृत्यु हो गई? तो उस वैज्ञानिक का नाम क्या था? तो आपको याद रखना है वलास स्मिथ ब्रोकर। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किस राज्य में हिमालयन क्लाउड वेधशाला स्थापित किया जाएगा? फिर से देख लीजिए, किस राज्य में जो है हिमालयन क्लाउड वेधशाला स्थापित किया जाएगा? तो किस राज्य में किया जाएगा? उत्तराखंड राज्य में, ठीक है, उत्तराखंड राज्य में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस देश ने जनवरी 2019 में ओपेक की सदस्यता छोड़ दी है? ओपेक की सदस्यता छोड़ दी है तो कतर ने, ठीक है, कतर। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कतर जो आपके एक खाड़ी देश है, ठीक है, खाड़ी देश है कतर। कतर का आप लोग लोकेशन देख लीजिएगा मैप में। नेक्स्ट, किस भारतीय मूल के अमेरिकी अर्थशास्त्री को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के प्रधान अर्थशास्त्री बनाया गया है? तो किसे बनाया गया है?
गीता गोपीनाथ को लगातार ये भी चर्चा में रही थी, तो आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। रघुराम राजन और उर्जित पटेल आरबीआई के पूर्व गवर्नर थे। तो वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर कौन है? तो शक्तिकांत दास वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर हैं। और किस नंबर के गवर्नर हैं? तो पच्चीसवें नंबर के गवर्नर हैं। इतना आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट, दिसंबर 2018 में प्रकाशित पुस्तक चेंजिंग इंडिया के लेखक कौन है? तो आपको याद रखना है चेंजिंग इंडिया इस पुस्तक के लेखक हैं डॉक्टर मनमोहन सिंह। कौन है? डॉक्टर मनमोहन सिंह। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। डॉक्टर मनमोहन सिंह भारत के पूर्व प्रधानमंत्री हैं। नेक्स्ट, इसकी सहायता से भारत के सबसे लंबे एवं पहले राष्ट्रीय जल मार्ग के लिए मल्टी मॉडल टर्मिनल का उद्घाटन वाराणसी में किया गया है। तो आपको याद रखना है विश्व बैंक की सहायता से राष्ट्रीय जल मार्ग प्रथम का उद्घाटन किया गया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस खिलाड़ी को ढिंग एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि 2019 में ये लगातार चर्चा में रही है। तो किस खिलाड़ी को ढिंग एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है? तो हिमा दास को। किसे? हिमा दास को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश आधिकारिक तौर पर यूनेस्को से बाहर हो गया है? ये यूनेस्को से अलग हो गया है तो कौन सा देश है? अमेरिका और इजराइल। कौन सा देश है? अमेरिका और इजराइल। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, विश्व इस्पात संघ की जनवरी 2019 के रिपोर्ट के अनुसार कच्चे इस्पात उत्पादन में भारत का भारत का स्थान क्या है? क्या पूछ रहा है? कच्चे इस्पात उत्पादन में भारत का क्या स्थान है? तो क्या स्थान है? दूसरा स्थान है, ठीक है, दूसरा स्थान है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारत में किस वर्ष तक मलेरिया उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया है? तो किस वर्ष तक रखा गया है? 2030 तक रखा गया, ठीक है, 2030 तक रखा गया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक का नया आधार वर्ष क्या है? कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का नया आधार वर्ष क्या है? तो वर्ष 2012 है, ठीक है, वर्ष 2012 है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा सवर्णों को 10% आरक्षण नौकरी एवं शैक्षणिक संस्थान में दिया गया है? तो किस संविधान संशोधन के तहत दिया गया है? एक सौ तीनवां संविधान संशोधन के तहत, एक सौ तीनवां संविधान संशोधन के तहत। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग को बताना है कि एक सौ दोवां संविधान संशोधन में क्या है, आप लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। आपसे हम तीन चार क्वेश्चन पूछ चुके हैं, तो आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में इसका जवाब जरूर दीजिएगा, ठीक है। अगर आप लोग एक बार जवाब दे दीजिएगा तो उसे ज़िंदगी में आप लोग कभी नहीं भूलिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अंडमान निकोबार की किस आइलैंड का नाम जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस आइलैंड रखा गया है? तो किसका नाम चेंज कर दिया गया है? रॉस आइलैंड का नाम चेंज करके रख दिया है नेताजी सुभाष चंद्र बोस आइलैंड, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो हैवलॉक आइलैंड है इसका नाम चेंज करके रख दिया है सुषमा स्वराज आइलैंड, ठीक है, सुषमा स्वराज आइलैंड। तो याद रखिएगा, ये दोनों याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट, वर्ष 2018 का गांधी शांति पुरस्कार किसे दिया गया? वर्ष 2018 का गांधी शांति पुरस्कार किसे दिया गया? तो आपको याद रखना है ओहियो ससाकावा को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Next, world economic outlook report कौन निकालता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट जो है कौन निकालता है? तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष निकालता है। कौन निकालता है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड निकालता है, इसे इंग्लिश में भी देख लीजिएगा। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट कौन निकालता है? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड निकालता है, ठीक है। अच्छा, ease of doing business report कौन निकालता है? तो वर्ल्ड बैंक निकालता है। कौन निकालता है? वर्ल्ड बैंक निकालता है, इसे याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का पहला डायनासोर संग्रहालय एवं पार्क कहाँ स्थापित किया गया है? तो कहाँ पर स्थापित किया गया है? गुजरात में। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, हाल ही में जलवायु आपातकाल घोषित करने वाला दुनिया का पहला, सॉरी दुनिया का दूसरा देश कौन बना है? दुनिया का दूसरा देश कौन बना है? तो आयरलैंड बना है। अब पहला देश कौन है? तो पहला आपके ब्रिटेन है, याद रखिएगा, पहला ब्रिटेन है, दूसरा आयरलैंड है, ठीक है। नेक्स्ट, पुरुष वनडे में अनपायरिंग करने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो पहली महिला कौन बनी है? क्लेयर पोलोसाक। कौन बनी है? क्लेयर पोलोसाक। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, मॉब लिंचिंग को नियंत्रित करने हेतु किस समिति का गठन किया गया है? तो राजीव गौबा समिति का गठन किया गया है। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मॉब लिंचिंग मतलब क्या होता है? देखिए, मॉब मिस होता है भीड़, एक भीड़ के द्वारा किसी एक व्यक्ति, एक किसी एक व्यक्ति या दो व्यक्ति की हत्या कर दी जाती है किसी भीड़ के द्वारा, तो उसे बोलते हैं मॉब लिंचिंग। इसे याद रखिएगा, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है कि सत्रहवां लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला, ओम बिरला जो हैं किस लोकसभा सीट के, के निर्वाचित हुए हैं? इसे कर लीजिएगा, किस लोकसभा सीट से निर्वाचित हुए हैं? तो कोटा से। ठीक है, कोटा से। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कोटा किस राज्य में है? तो कोटा राजस्थान राज्य में। नेक्स्ट, महिला एवं पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2020 का आयोजन किस देश में होगा? याद रखिएगा, महिला एवं पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2020 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो ऑस्ट्रेलिया में। किस देश में? ऑस्ट्रेलिया में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सत्रहवीं लोकसभा में कुल मतदान प्रतिशत कितना रहा? तो सत्रहवीं लोकसभा में कुल मतदान प्रतिशत कितना रहा था? आपको याद रखना है sixty seven point one one percent. तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। करीब 90 करोड़ मतदाताओं ने अपने मत का प्रयोग किया था। ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रवासी प्रजाति के संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन कॉप तेईस का आयोजन 2020 में कहाँ किया जाएगा? तो कहाँ पर किया जाएगा? गुजरात में किया जाएगा। ठीक है, भारत के गुजरात राज्य में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, थोक मूल्य सूचकांक किसके द्वारा निकाला जाता है? तो जो थोक मूल्य सूचकांक है वो किसके द्वारा निकाला जाता है? तो वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के द्वारा, वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के द्वारा। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ministry of commerce and industry के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट, आम बजट 2019-20 को क्या नाम दिया गया? तो आपको याद रखना है कि आम बजट 2019-20 का जो है नाम दिया गया वही खाता। क्या दिया गया? बही खाता, मतलब बुक अकाउंट उसका नाम दिया गया। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, Five G network sorry five G network launch करने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? तो आपको याद रखना है फाइव जी नेटवर्क लॉन्च करने वाला दुनिया का पहला देश बना है दक्षिण कोरिया। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि जापान और दक्षिण Korea new new technology develop कर, डेवलप करने के लिए पूरे दुनिया में जाने जाते हैं, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, इंदिरा गृह ज्योति योजना की शुरुआत किस राज्य सरकार ने की है? इंदिरा गृह ज्योति योजना की शुरुआत किस राज्य सरकार ने की है? तो मध्य प्रदेश सरकार ने की है। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र के प्रतिष्ठित सासाकावा पुरस्कार 2019 किसे दिया गया? तो किसे दिया गया है? पी के मिश्रा को दिया गया है, पी के मिश्रा को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट है, इंडिया कूलिंग एक्शन प्लान किस मंत्रालय या आयोग द्वारा जारी किया गया? तो आपको याद रखना है ये जारी किया गया है पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा, ministry of environment forest and climate change के द्वारा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हम लोगों ने इस वीडियो में करंट अफेयर का 100 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए जो आपके आगे आने वाले सभी एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट थे। अगर वीडियो आपको देखने के बाद अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। Thank you.